यूक्रेन युदु को दो साल पूरे हो चुके हैं फरवरी 2022 से ही लगाता है अमेरिका ब्रिटेन यूरोपिय संग रूस पर पाबंदिया लगा रहे हैं हाली में रूस के विपक्षिनेता अलगजी नवालनी की जेल में मौत हो गई और इसे अमेरिका समेथ रूस विरोधी देशों ने हत्या करा दिया इसके साथ ही इन देशों ने रूस पर नई पाबंदिया भी लगा दी है रूस पर इस वक्त 16,000 से अधिक पाबंदिया रूस पर नवालनी की मौत से पुतिन को कोई लेना देना नहीं है और नवालनी की मौत से पुतिन को कोई फायदा भी नहीं होने वाला है नमस्कार आप देख रहें स्ट्रेट टॉक मेरा नाम है निहा शुकला सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ तो सवाल यह है कि पुतिन की चनौती कह जाने वाले विपक्षी नेता नवालनी की मौत क्या लोकतंत्र पर प्रहार है और नेता नवालनी की मौत के क्या माईने निकाले जाने चाहिए और सवाल है जो हम चाहते हैं कि सवाल रखे जाए क्योंकि इन सवालों को भी समझा जाना बहुत जरूरी हो जाता है यह सवाल कुछ इस तरह से है क्या पुतिन की चनौती कह जाने वाले विपक्ष के नेता नवालनी की मौत जो सामने आई है इस पर कुछ भी आधिकारिक या फिस पश्ट रूप से सामने क्यों नहीं आ सका है उनकी मौत के कारण क्या है क्या इसके माने निकाले जाने चाहिए क्या रूस में लोकतंत्र का गला घोटा गया है क्या इस तरह की बातों को जो अटकले लग रही है जो क्योंकि अस अले से ही जो पुतिन की पार्टी है वो एक पक्षिया पर्टी की तरह ही बरताव करता है यह देश नज़र आ रहा है लंबे समय से और क्या मौत से पहले नवालनी को सबसे कठोर जेल भेजा जाना किसी साजिश का हिस्सा था किसी साजिश के तहट नवालनी को रूस के सबसे कठोर तम जेल भेजा गया था और इसका उनके दोस्तों परिवार के लोगों को पता भी नहीं लगा था भनक भी नहीं लग पाई थी, बाद में खुलासा हुआ कि उन्हें वहाँ पर जेल से शिफ्ट कर दिया गया है, हमारे साथ बहुत ही प्रबुद पैनलिस जुड़ चुके हैं, ये स्वागत कर लेते हैं, फॉर्मर अंबासेजर हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, केतन में आपका स्रेट टॉक में, और रूस से जो खबर निकल कर आई, अलेक्जरी नवालनी की मौत, सबसे पहले मैं समझना चाहूंगी, कि आप नवालनी की मौत को किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि अमेरिका समेच, जो वेस्टन वॉर्ल्ड है, उसने रूस पर नहीं पाब बहुत संदिक्द उसमें हुई है, डेमोकरसी के लिए बहुत बड़ा दक्का है, पर आप ये, अब हम कहीं बार बात कर चुके कि कुछ देश जो है, वो एक और आटोकरसी है, तो पुटीन को हम डेमोकरसी कहेंगे, मार्च में इलेक्शन होने वाले है, जिसका रिजर्ट कभी से सारी दुनिया को भी दी थे, ये जो गटना गटी है, काफी यंग एज में बुजर गए है, 1976 में उनका जन्म वह था 47 एज में, एक आइकोन कह सकते है उनको, डेमोकरसी का, क्योंकि आपको याद होगा कि ऑगस्ट 2020 में उनको जर्मनी ले जाया गया था प्लेन से, ज कही लोगों की संदीक तो मोत हुई है, तो वो नोवी चोकुंग में, ब्लड में भी पाया गया था, और पुटिन, एक केजीबी के, पहले इस्ट बर्लिन में, ऑफिसर रह चुके है, और उनकी जो मैथर से, आपको याद हो का, इंडिया में भी एक बहुत बड़े बिजने पहले है, तो अभी एक स्पेइन में भी एक मौत हुई है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये कोई एक जो इनकी मैथर है, कि स्पेइन में एक लड़का जो रश्यन आर्मी को छोड़के गया था, उनका प्लेन लेकर उसकी मौत हो गई, उसे पिता जी ने भी का, वासर डेविल ट्रेटर पर, उसकी भी मौत संदेख भी है, तो एक चीज की उनकी दाथ देनी चाहिए, एक रश्या में इतनी जो कहते हैं, कि डेमोक्रासी तो हम नहीं कह सकते हैं, क्योंकि वह एक तरह की डिक्टेटर सीपी है, उसमें भी एक बहुत ही बड़ा है, उन्होंने एक आया हम रखा है, कि वो जर्मनी में उनकी ट्रिटमेंट के बाद, जन्युरी दोजार इकिस में वापस आये, और उसके बाद सभी मानते थे कि कुछ न कुछ होगा, फिर भी इनकी जो हिम्मत हैं, उनको दाथ देनी पड़ेगी, रश्या में ये है कि पोलिटिकल इस तरह की मुरु आपको याद होगा, बहुत पहले इसमें ट्रोटेश की को मैक्सी में मार दिया गा था, लेनी से ज्यादा इंटलिजन था, और रश्यान जो रेवोलिशन हुआ, उसके बाद भी कहीं आपको ऐसे कहीं केस मिलेंगे, तो उनका जो वापस आना था, पर उनके सिवा रश्या म आज के दिन में ऑपोजिजन में कोई ऐसा लीडर नहीं था, बहुत करिस्मेटिक थे, अच्छे स्पीकर थे, और जो कहते है जुजारू नेता थे, अब उनको जो आपने कहा कि वो पहले से ही तही था, पहले उनको डाई साल की कैद से डिकलेर की, उसके बाद दूसरे केस म नौ साल की, और उसके बाद ऑगस्ट ट्वेंटी, ट्वेंटी त्री में एडिशनल उननीस साल की कैद, इसका मतलब के पूरी जिनगी, तो मैं दर्सों को कर सब को कहूंगा, एक किताब है, एलेक्सांडर सोलजेनिसीन जिसको नोबल प्राइज मिला था, गुलाक्स आर्कि पहला को, और इसी तरह उनको भी आर्किक प्रिसन में भेजा गया था, और सडनली एक उनका जो रिपोर्ट उन्होंने दी है, कि उसमें हाथ है कि नहीं, कि सोलह फिब्रुरारी को उनको जब वाक करके आये, और उसके बाद कॉंसियसनेस उन्होंने गमा दी, और फिर इनकी काफी अच्छी थी, तो आर्किक में एक तो यह है, कि आर्किक में जहां वो रहते थे, उनकी कंडिसन कैसी है, वो तो अब हम जानते नहीं है, पर गुलागार की पहला को जो पढ़ेंगे को याद नी, तो उसको पते चलेगा कि रस्षिन प्रिसन इन साइबिया में किस तरह की मुश्कीर कंडिसन में होती है, एक मात्र ओफिसन में इसलिए कहता हूँ कि ये पहले से ही उन्होंने जब उपन रश्या फांडेशन बनाया, खोडवस्की ने भी उनको जहर्प किती, खोडवस्की भी ऐसे ही हम कह सकते हैं कि जो 40 बिलियन डॉलर का एमपायर चोड़के स्विट जलेट में आप चले गए, उन्होंने अपनी पुरी युकोस दे दी, बाकी गोलिगार की तरह, तो ये जो हुए उसमें उनको एक ही आदमी ऐसा था जिनको मेरी विलेक्शन में 27% वोर्ट मिले थे, जो बहुत ही रश्या में, कवर्मेंट और उसके बावजूद भ कई जगह, स्पॉंटेनियस, विजिल हुए हैं, और उनके पर काफी कह सकते हैं कि लोगों को जेल में डाला जा रहा है, फिर भी लोग अपने आप बाहर आ रहे हैं, दूसरी चीज ये हुई कि उनकी जो बाड़ी थी, उसके लिए उनको ये का का आप सिक्रेट फिनरल कर ल और उनकी बाड़ी उनको सौब दी गई है, उनकी पत्नी और उनकी बेटी अमेरिका में है, और अब देखा जाए तो रश्या के लिए, ये कहते हैं कि बहुत बड़े नेता, तो डेमोक्रासी में ऑपुजन पार्टी को एक स्पेस होनी चाहिए, पर रश्या जैसा कंट्री जहां मिडिया नहीं है, जहां जुडी सरी आपने देखे कि उनको तीन बार उनको करफसन चार्ज और ऐसे ही फैब्रिकेटेड चार्ज में उनको जेल की सजा दी गई, तो ये सब देखते हुए लगता है कि कुछ दिनों के लिए ऑपोजीशन का, पर ये चीज है कि हमेसा जब डिक्टेटेजरी आटोक्रसी में कुछ साल तक ये सब चीजे चल सकती है, पर जो पब्लिक है, उनका रियक्शन काफी कंभीर है, और ये चीज हम कह सकते हैं कि जो ये वार युक्रेट की चल रही है, तो इलेक्शन में कोई ज़्यादा फरक नहीं पड़ेगा, मैं नहीं केस है, और उसमें ये एक बहुत ही, पूरी वर्ड ने इसमें काफी रियक्शन दिये है, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉंग रियक्शन आए है, वो प्रेसिनेंट बाइडेन का है, वो उनकी वाइफ यूलिया और उनकी डॉटर डासा को कैलिफॉर्निया में मिले, और व पूरी का का इलेक्शन जो आ रहा है, उसकी वज़े से युक्रेइन वार और पूटीन की हिम्मत बढ़ती जा रही है, प्रेसिनेंट ट्रॉंप ने, जो एक्स प्रेसिनेंट, वो अपने आपको प्रेसिनेंट बोलते हैं, तो उन्होंने यहां तक कहा कि मेरी हालत भी नाव कि मौत के बाद एक सबसे बड़ी चिंता लोगों को यह हो रही है, कि यह डेमोक्रसी का, पर्टिकुलर्ली जो ट्रॉंप का स्टेंड पूटीन के साथ, कि 2017 में उन्होंने हेल्सिंग के में कहा था, कि I trust FBI, CIA, तो बाकी लोगों ने स्टेट्मेंट दिये हैं, पर सबसे ज्य मैजोरिट्री लोग डेमोक्रसी में मानते हैं, तो नावाल्स की मत का पुटीन को फाइदा होने से जदा मुझे लगता है, कि नुकसान होगा, क्योंकि अमेरिकन इलेक्शन में भी यह चीज काफी important role इतना important नहीं करेगी, पर एक factor जरूर बन सकती है, और एक दूसरी जो च उनके सामने पोल, वेलाम और इवान दो जर्नालिस्ट और इनकी बात हो रहे थी कि तीनों का, और ये टकर कालसन, वो भी एक बहुत, जैसे उनकों का, हमारे वहाँ भी ऐसे एक-दो जर्नालिस्टे उस तरह के थे वो रश्या गए थे, उन्होंने भी इस तरह की हिंडी थी देख रही थी, जिनमें नवालनी को सजा दी गई थी, वो मामले धोखा धड़ी के थे, और फिर उस पर जो सजा दी गई थी, शर्ट सजा दी गई थी, हलाकि सजा निलंबित कर दी गई थी, लेकिन उन शर्तों का, उलंगन का फिर उनको दोशी करार दे दिया गया, और इन सब जो है रूस में हो रहा है और वहाँ पर विपक्ष की आवाज को जो कि नवालनी कोशिश कर रहे थे और कहीं न कहीं मैं रूसी जनता की तरफ आपका ध्यान आकरशित करना चाहूंगी यह रूसी जनता जो लोकतंत्र का समर्थक रहती थी वहाँ पर मौझूद है वो नव नवालनी को सपोर्ट कर रही थी और ये भी इसलिए कहा जा रहा है कि पुतिन जो है नवालनी की लोक प्रेता या फिर ऐसे लोगों को एकठा कर पाने में लगाता सक्सेस्फुल हो रहे थे जो पुतिन के खलाफ है जो पुतिन की नीतियों से परिशान है जो रूस में लोक जो के जाने के बाद और येल्स्टिन के जाने के बाद पुटिन का एक चक्री सामराजिय रहा है जैसे कि चाइना में जी का है और जी ने भी वहां कई लोगों को जो निकाल दिया तो उसमें ये है कि 20 से 30 परसंट लोग उनको सपोर्ट करते हैं सिटीज में पर बाकी ओवरॉ गॉड इस अनैपी जिए रिवर विल बॉल एंड दर विल रिवल्यूशन तो ये चीज ऐसी है कि एक तो लोगों की आर्थिक परिस्थिती इतनी अच्छी नहीं है पर्टिकुलरी उक्रीन वोर के बाद फिर मीडिया तो नहीं हम कह सकते कि मीडिया वहां जो लोग साही के स्थम्ब होते हैं तो एक तो मीडिया है दूसरा है जुडिशरी जुडिशरी आपने जैसे कहा मैंने कहा के पहले डाई साल की फिर नाव साल की फिर सत्रा साल फैब्रिकेटर चार्ट पे उनको सजादी गई थी तीसरी जो चीज जब लोग साही में सबसे इंपर्टन्ट हो है तो एक तरह की कहते हैं यह तरह की जो लड़ाई होती है जैसे हमने भी हमारी आजादी की लड़ाई में देखा था कहा गांधी जी तो उन्होंने 1920 से जो शुरू किया तो 47 तक हुआ निरसल मांडेला तो यह सब लंबी वार होती है पर एक चीज हम कह सकते हैं कि जैसे मार है तो यह चीज जैसी है कि लंबी लड़ाई थी एक लोग साही के लिए बड़ा दक्काई यह है कि अब जो पब्लिक अवेर्नेस और उनकी तरह का लिडर उनकी वाई फीलिया ने काया कि मैं उनकी लिगसी आगे करूंगी पर वो अमेरिका में होंगे और बाकी लिडर उनक अब जो लोग साही के लिए हम यह कह सकते हैं कि बाकी स्तम तो कहीं जगा प्रॉब्लम हो रही है अमेरिका में भी यही दिक्कत आ रही है तो यह डेमोक्रासी के लिए कुछ जितना कहते हैं कि 2023 2024 इतना अच्छा नहीं है अमेरिका के रिजल के बाद इस पर ज्यादा यह सब खास करके नवालनी की मौत के बाद पूछे जा रहे हैं कि आप क्या अभी भी पुतिन का साथ देंगे आप अभी भी क्या रूस के साथ लड़े रहेंगे जहां पर विपक्ष के नेता की जेल में मौत हो जाती है इसके बाद भारत के लिए यह क्या एक embarrassing situation नहीं है कि इसको रूस का पारम पर एक मित्र भी कहना पड़ रहा है और उस पर तबाम पाबंद्यां लगी हुए इसके बावजूद वो रूस से अपना व्यापार जो है बरकरार रखे हुए है व्यापार तो रहेगा क्योंकि जैसे कि कहीं country है तुर्की है ब्रिक्स country है साथ आपरिका है ब लगाई गई है तो सेंक्षन का भी हम आगे डिसकस करेंगे कि सेंक्षन की जो impact है वो इतनी दो साल में देखने को नहीं मिली है तो यह सब चीजे देखते हुए हमारे लिए जो कहते हैं कि हम लोक साही है पर बाकी सब लोक साही है जैसे ब्रिक्स country है और बाकी सब है और पर यह सब चीजे की है पर हमारे लिए सेंक्षन लगाने का तो कोई मतलब नहीं बनता है और बाकी चीजे अभी इस तरह की जो हालात है उसमें इंडिया का मुझे लगता है कि कोई रियक्षन आना संभव लग नहीं रहा है क्योंकि बाकी कंट्री का भी कोई इतना बड़ा रि और यह एक तरह से हम कहें कि इसको इंटर्नल मेटर लेके कोई ज्यादा स्टेट्मेंट इसमें आने का चांसिस कम है यह कहीं लगई भारत भी अब तेजी से इनी रूस और चीन जैसे देशों की कतार में खड़ा होता नजर आ रहा है और ताजा नमूना राजसभा करना पड़ सकता है तो कहीं नहीं जो एक दलिया जो राष्ट है उसमें भारत का भी नाम गिना जाने लगा लेकिन मैं आपका ध्यान आकरशित करना चाहूंगी उस आपके उस स्टेट्मेंट की तरफ जिसमें आपने कहा है कि रूस तमाम पाबंदियों के बावजूद ही होने वाला है और यूक्रीन की युद्ध को दो साल गुजर चुके हैं और रूस अभी भी इस युद्ध में बढ़हत बनाए हुए इसका दावा कर रहा है अमेरिका और पश्चमी वर्ड चाहे जितनी भी बाते कर ले दावे कर ले लेकिन इसका असर रूस पर कम ही पढ रहे हैं तो इसे जो ऑईल और उसका तो सैंक्शन की इतनी बड़ी इंपेक्ट आई नहीं है और सैंक्शन एक ऐसी चीज है कि जो बहुत ही लॉंग टर्म में इमीजेटली उसकी इंपेक्ट आती नहीं है तो युक्रेन वार में पर्टिकुलर्ली एक चीज होई के एक वेस पर्टिक आई नहीं है आपने जो कहा युक्रेन वार युक्रेन वार के दो साल अभी पूरे हुए और एक चीज हम कह सकते हैं एक ही पॉजिटिव चीज है कि जनरल मिलन ने कहा था साथ दिन में युक्रेन दोस्त हो जाएगा और अब दो साल के बाद भी युक्रेन खड़ है और लड़ रहा है यह सबसे पहली चीज यह बहुत इंपॉर्टन्ट है कि इसमें युक्रेन का खाली फेट नहीं है पर पुरी दुनिया की सेप चेंज हो सकती है अमेरिका ग्लोबल पावर रहेगा नहीं यह भी इस से डिसाइड होगा और तीसरी इंपॉर्टन्ट हुए हम यह कह सकते है कि युक्रेन वार अभी आपने जो कहा यह सही है कि इसमें भी पुटिन ने एक अभी गलती जो हुई है सबसे बड़ी वो अमेरिका और यूरोप की उन्होंने सुरू से ही युक्रेन को पीसमिल हैल्प किया है जो कहते हैं कि हंड्रेट परसंट वो मिली नहीं है पर रश्या का भी इसमें काफे नुकसान हुआ है एकोनोमी जैसे मैंने कहा इतनी उसमें इंपेक्ट नहीं हुई है पर अब यह वार एकोनोमी हो गई है इंड़स्टिरल प्रोड़क्शन जो है वो वार के लिए ज्यादा हो रहा है उनका ओवराल एक दिक हमें हो रहा है और ब्रिट्स कंट्री तो यह इसकी वज़ा से सैंक्शन की जितनी इंपेक्ट आनी चाहिए इतनी नहीं आई है पर लेटेस्ट रिपर्ट में है कि जो टेक्नोलोजी बान लगाया है तो 60% जो मैटल है स्पेशल मैटल है प्लास्टिक और यह सब जो है स्टील और चेप्स तो उसमें रश्या का इंपर्ट 60% कम हो गया है तो इसकी लॉंग टर्म इंपक्ट हाइटेक अर्मामेंट और उसमें काफी होगी और एक दूसरी चीज़े हाफा मिलियन ट्रूप अमेरिकन डेटा है पर गलत भी हो सकता है कि हाफा मिली पांच लाख रश्यन सोलजर की मौत हुई है और साथ में ब्लैक सी उनमें उनका प्रभुत्वा मौर और लेस्ट खतम हो गया ऐसा हम कह सकते हैं तो यह है कि यह नुक्शान हुआ है अदवई का और आपने जो कहा कि अदवई का अदवई का अदवई का अदवई का को हम यह कह सकते हैं कि इट वहां कुछ नहीं रहा है कोई इंट्रास्टेक्टर नहीं रहा है और ओवरॉल दस साल से जो यह वार चल रहे तो 18% टेरिटरी गवाई है पांसो मीटर खाली सब जगह पे रश्या का थोड़ा बहुत एडवांस हुआ है आगे अब बाकमुत में होगा बाकमुत गौहने के बाद अब मुझे लगता है ओड़ेसा की और डॉंस्टेक और उनकी मुवमेंट होगी पर यह मुवमेंट जो है उसमें सबसे बड़ी दिक्कत युकरेन का विल पावर नहीं था पर जो एम्मूनेशन है उनके पास अब ह एलेक्शन को आप किस तरह से देख पा रहे हैं इसका रिजर्ट पहरे से वैसे तो पूरी दुनिया को पचा था कि पुटिन जितेंगे पर यह जो पर्टिकुलर्ली अद्वई का जो अभी उन्होंने कैप्चुर किया है उसका एक रिजल्ट है कि एक साइकोलोजिकल पुटिन के लिए है क्योंकि वो यह कह सकते है कि बहुत सही चल रही है क्योंकि बीच में बहुत पैसिमिजम था पर्टिकुलर्ली वागनर को वापस चला गया जी एक चीजी है कि उनको एक साइकोलोजिकल एडवांटेज रहेगा दूसरी चीजी है कि अब उनका कोई ऐसा opposition leader जो पहले जो थे वो तो अभी कहीं है ही नहीं तो उनको एक opposition का भी नहीं है तो लगता है कि एक अच्छी जीत होगी पर इसमें एक चीज़ यह है कि हम यह कह सकते हैं कि Ukraine war सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि Ukraine war शुरू हुई तब European Union में आर्मामेंट या उसकी कोई industry कोई production ही नहीं था और अमेरिका ने भी सोचा था कि उनके पास उतने reserve है उसके तो एक asymmetrical warfare हो गई है कि जिसमें रश्या 30 साल तक superpower उनके पास काफी आर्मामेंट था 30 साल में और एक superpower था जबकि अमेरिका में आपको टाजू होगा कि उन्होंने दो चार कंट्री के पास है युक्रेन को supply कम हो रहा है दूसरी चीज़े इरान और नौर्थ कोरिया अगें दोनों का आर्मामेंट इंडस्टी काफी तो इरान ने ड्राउन और मिसाइल सप्लाई किये है पुरिया ने भी उनके भी मिसाइल वहां 30-40 नौर्थ कुरिया के मिले है और चाइना ने अभी तक उनको कोई सपोर्ट नहीं क्या पर फाइनांसली देखा जाए तो चाइना ने सैंक्सन जो थी उसकी तो यह सब चीज़ देखते हुए तीन चीज़े हमें ध्यान में रखनी पड़ेगी सबसे पहली चीज़ की प्राब्लेम क्यों हुआ है तो जो 60 बिलियन डॉलर की जो उनकी एड थी एड रुक गई है और अमेरिकन कॉंग्रेस आटो पाइलोट पे हैं क्योंकि इसमें यह कह सकते हैं कि आज पहले उन्होंने उनके डिफेंस सेक्रेटरी को इंपीज करने कोशिस की पहली पर अंसक्सेबर दूसरी बार की मैजोरिटी खाली दोकी है पर जो जॉनसन उनके स्पीकर है पहले वारे स्पीकर मेक कार्टे को निकाल दिया तो ट्रंप का ट्रंप के स्टेटमेंट जो है तो वहां 30 पर्षन जो पॉप्यूलेसन है वो उनको ब्लाइनली सपोर्ट करता है वहर जगा ऐसे है कि जहां-जहां जीतते हैं वहां 30-33% जिसको हो गए है उनका एक बहुत बड़ा बेज रहता है जब तक और सेनेट ने आपको ताजूब होगा कि सेनेट ने 60-30 से यह पास कर दिया है बिल 19 मिलियन फॉर इसराइल 60 मिलियन फॉर युक्रेन 9 मिलियन फॉर गजा रेफूजिस और ताइवान तो अब एक सबसे बड़ी चीज है कि अमेरिका सुपर पावर है पर उनको सिक्यूरिटी वो प्रोवाइड ताइवान भी ताइवान में कुछ होगा नहीं क्योंकि हम चाइना की एकोनोमिक सिच्वेशन इतनी अच्छी है नहीं और वो अ अगले पांच या दस साल तक इस तरह का जोखम उटाने के लिए कोई कोशिस नहीं करेगा पर यदी एड नहीं मिली तो यूरोप में आपने देखा कि मैकरन ने मिटिंग बुलाई थी जिसमें स्क्लोजर सब्सक्ते उन्होंने ये कहा है कि इवन वहां तक स्टेट्मेंट या स्लोवेजन प्रेसिडेंट ने के सायद आर्मी बेज यूरोप में आर्मी जाएगा और मेकरन ने ये कहा है कि ये पॉसरिबिटी रूलाउट नहीं कर सकते हैं तो लापर ने कहा कि इस चौकिंग लाइक वार्ड लीडर पर सबसे बड़ी इंपोर्टन चीजी है कि यद इतना अच्छा नहीं है तो यूक्रेइन इस वेरी इंपोर्टन और ये नाइटीन थर्टी नाइन सेकंड वल्वर की तरफ पीस ओप अवर टाइम करके इसको यूरोप या अमेरिका नहीं करेंगे नाटो की दिक्कत ये आ रही है कि अमेरिका के इलेक्शन में क्या होगा क् अब जापान, साउथ कुरिया, जर्मनी सभी ने अपना डिफेंस बजेट बढ़ा दिया है और पर्टिकुलर्ली उसमें एक चीज़ ये हो सकती है कि वेस्ट अमेरिका और जो मिसाहिल्स है वो अभी भी जर्मनी इतनी जल्दी तोरस मिसाहिल्स देने के लिए तैयार नहीं हो रहा है जो बड़ी ताज्यूप की बात है पर सायद ड्रॉन्स, एफ सिक्स्टीन एरक्राप्ट, कि टी एमस मिसाइल्स ये सब चीज़े यदि अगले दो या तीन मेंने, क्योंकि अब रश्या अभी इमेजिट ये स्टेल्मेंट जैसा ही है, जैसे मैंने कहा, ये सब उन को किया जाए तो भी एक मिना लगेगा, जब तक ये एड नहीं आएगी और अर्मामेंट नहीं आएगा, जब तक स्टेल्मेंट रहेगा, पर ये बहुत ही इंपोर्टन चीज़ ये रोप और सभी डेमोक्रसी के लिए है, कितत सर आपसे बातचीत में ये समझ में आ रहा है ऐसा लग रहा कि लोकतन पर प्रहाट सर्फ रूस में ही नहीं और इससे ही जुड़ा है अमेरिका, अमेरिका के राश्रोपती चुनाओ, और यहाँ पर भी अगर जो इस्तिती अभी दिख रही है, शायद यहाँ पर भी जो है एक्स्ट्रीमिस जो आइडियालोजी है, वो बढ़ात बनाय हुए है, उसको कहीं न कहीं अभी जो है एक बढ़ात दिखी हुए सिचुएशन उसकी मजबूत दिख रही है, आपका क्या ओपीडियन? कि ट्रम्प को जो सपोर्ट करते हैं, उसमें तीन तरह की लोग है, एक religious fundamentalism जो इवेंचलीक, pastor और वो सब लोग है, दूसरे uneducated, जो undergraduate जिनों ने किया नहीं है, और तिसरे जो हम कह सकते हैं कबाल के सब सुपरमासिस्ट, एंटी रेसिस्ट, हर तरह के अलग-अलग तरह की व उनकी 30 परसंट या 35 परसंट वोट बैंक तो अच्छी है, पर, मीडिया का भी रोल है कि कुछ majority, some of them, Fox और यह सब मीडिया, जुके बाइदेन के ज़्यादा हो गए है, गाफे कर रहे हैं, पर ट्रम्प का दिक्कत मुझे यह लगता है कि डेमोकरसी के लिए सबसे important चीज इ European Union यदि जो NATO बाइदेन ने ठीक से सेट नहीं किया होता, दूसरी, Gaza, वहां के आरब लोग काफी परिसान है, Michigan में भी बाइदेन किया है, पर Abraham Accord और Jerusalem को Capital और West Bank में settlement, यह पूरा का पूरा प्रोब्लेम 2017 में Abraham Accord के बाद सुरू हुआ था, साओधी अरबिया ने उनके तो Trump वापस आये, तो सबसे बड़ी दिक्कत यह हो सकती है कि उन्होंने अब तो इनका पूरा जो मारा लागों में top secret document निकले है, कि उनके उनके साथ कुछ सेर भी की है, उनके foreign minister के साथ इस तरह का, तो यह परिस्तिति में मुझे लगता है कि जब election pass आता जाएगा, ऐसे ऐ Biden की economy काफी अच्छी है, 3.5% उनका growth rate है, unemployment पिस तरह साल में कम है, और Gaza का, Gaza का ऐसा दीख रहा है कि नैथनियाओ जैसे पुटीन को भी यह फाइदा है, जब तक war है तब तक बहुत stable है, गाजा में अब एक last point रहा है कि साथ ceasefire हो, और स्टेजिस चूट जाए, यह रापा मे two-state theory problem solve गया है, तो Ben Guns जो पहले दो बार जनरल रह चुके हैं, बहुत ही non-political है, इस परिष्थिति में गाजा में ही अधी कुछ resolution हुआ, युकरेन में कुछ परिष्थिति इंपरूव हुई, तो Trump के आने के chances नहीवत है, और जो उनके side line पे जो होते हैं, और जो suburb में रह करेंगे, बाकि उनके रोज जो statement आते हैं, वो तो मुझे लगता है कि इस सदी में या लास्ट तीन सो चार सो साल में भी किसी ने दिये नहीं होंगे, और अभी academic और student ने जो president के ranking किया है, तो उसमें Biden को 13 वा नंबर Obama और Clinton से आगे मिला है, पर 40 वा नंबर जो last है, वो again Trump को म मिला है, तो overall उनकी जो foreign policy है, उनकी economic policy है, उनकी जो statement है, और racism है, फिर वो जो वाड़ और वरसी साभी IVF का issue आ गया है, तो काफी issue मुझे लगता है कि destiny, I think, it is good for the world, destiny is working against autocratic forces, फिलाल, तो ये इसलिए, जो possibilities और जो तिन महीने बाद हम discuss करेंगे, पर मेरा ये मानना है कि 2020 के सभी election, midterm election और सभी election, सेफोलोजिस्ट, सर्वे, जो हमारे यहां भी सर्वे होते हैं, सभी ने कहा था कि democratic party बुरी तरह आ रहेगी, 22 में जीते, Senate जीते, Congress में भी अभी आपको ताज़ूब होगा, एक week पहले New York का Congress का election भी, जो Santos की सीट कहीं थी, वो भी democratic party आठ परसन से जीत अच्छा है, स्वाज, NATO, Trump के आने से, एक कह सकते है कि कुछ पता नहीं है कल क्या होगा, और वो क्या करेंगे, तो पुरी दुनिया में एक अस्थिरता आ जाएगी और उनके जो आइडॉल है, Putin, Kim John, Zee, ये सब चीजे देखते हुए, मुझे लगता है कि हम दो मेने बाद इ आपने जो मीड जताई है और जो परिस्थितिया भी बताई है, उसे यही लग रहा है कि Trump के जो आसार है हो सकता है कि वो मजबूत ना हो और पुरी दुनिया में लोकतंत्र की बहाली और अमेरिका के चुनाव इसलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि लोकतंत् इसकी निंदा करने को जो आवाजे सामने आती हैं उसको भी समर्थन मिलता है और हाला कि भारत भी इसमें एक अहम भूमिका निभार आ है लेकिन भारत में भी राज़ितिक परिस्थितियां बदल रही है तेजी से 2024 में यहां पर भी चुनाव है और इसलिए यहां पर भी ज तीम थी वैल्योबल फीद्बैक अवश्य भेजे इन्फोएजसब्राटकासिंग.com और नेहाजसब्राटकासिंग.com पर भी नमस्कार